विलकम टू सुपंच स्टेडी चैनल आज के से वडियो में आप लों को बताना चाहेंगे पटना हाइख का केस स्टेटस के बारे में, आखिर अज पटना हाइख में क्या हुआ आपो बताना चाहेंगे पिछला वीडियो में जैसा कि आप लोको बताए थे 160 serial number पे listing था और court में जो है आप लोग को दिखाए थे कितना number तक सुनवाई हुआ 4 बजे का update दिखाए थे आज नहीं हो पाए आप लोग का सुनवाए और देखते हैं सभी case जो है आप लोग का एक line से listing है जैसा कि देख रहे हैं 21 651 2018 2018 जो कि आपका PRD वाला case है और इसका भी अभी तक देख रहे हैं pending है अभी तक case और ये आज का ही status दिखाए जा रहा है serial number 160 पे था for admission purpose बट जैसा कि दिखाना चाहेंगे आप लोग को carry forward कर दिया गया है 26 November 2019 के लिए मतलब कल के date में और ज्यादा chance है कि कल ही आप लोग का decision आ जाए और जिसा decision का update आता है तो सबसे पहले आपको इसी channel के माधियम से सुचित किया जाएगा तो इसलिए यदि आप लोग इस channel पर नए हैं तो आप लोग इस channel को subscribe कर लें ताकि आपके पास update पल-पल किया आती रहे PRD Bihar, BTS CJ और LRC Bihar से related जिसा की देख रहे हैं यह BTS CJ का case update और इसका भी आप लोग को बताना चाहेंगे 40% reservation के लिए और 26 नॉवंबर को carry forward किया गया है Chief Justice के court में आप लोग का और कल जो भी update आएगा सबसे पहले आप लोग को इसी channel के माध्यम से सुचित किया जाएगा और दिखाते हैं next case का तो next case आप लोग का 13389 है इसका भी आप लोग को update दिखा जेते हैं कितना number पे listing है आप लोग का क्या है आज का status यह भी आप लोग का 16 serial number पे listing किया गया था और जिसा की देख रहे है 14305 भी है सारे का सारे जितने भी है 15860 है यह सारे का carry forward किया गया है कल के date में जिसा की देख रहे हैं 26 नॉमबर को carry forward किया गया है Chief Justice साव के court में और 15860 का बात करें यदि 2019 वाले case तो इसका भी आप लोग को status दिखा देते हैं इसको भी जिसा की आप लोग को बताना चाहेंगे इसका भी carry forward कर दिया गया है कल के date में तो जबी भी कोई update आता है आप लोग को जिसा की देख रहे हैं यह खुल चुका है फाइल और आप लोग का जो है 26 नॉमबर को जिसा की देख रहे carry forward किया गया है और यह case अभी तक pending दिखाया जा रहा है आपका पूरा बहस पूरा हो चुका है जितना भी होना था आपका 40% reservation को लेकर और जो बिहार गज़ेट के अनुसार जो 40% reservation दिया जा रहा है गॉर्मेंट पोल टेकनिक कॉलेज के उसी के अनुसार जो है आप लोगका पटना हाई कोट भी decision लिया जाएगा बिहार गज़ेट के अनुसार ही आप लोगका decision आएगा और ज्यादा तर chance है 40% reservation का जो मामला है वो जल्द से जल्द निपट जाए कल ही के date में कल नहीं हुआ तो आप लोगका परसो तक finally decision हो जाएगा क्योंकि आज 160 पर listing था आप लोगका और 60-65 तक गया हुआ था आप लोगका सुनवाए तो हो सकता है आप लोगका कल listing कर दिया जाए पटना हाई कोट में और कल decision भी आने का ज्यादा उम्मीद है तो जब ही भी कोई update आता है तो सबसे पहले आपको इसी channel के माध्यम से मिल जाएगा thanks for watching